ज़्यादा सोचो मत, बस तैयारी करो क्योंकि हम लोग जाने वाले हैं एक नई दुनिया में जिसका नाम है brawl stars. Brawl stars एक बहुत ही मज़ेदार खेल है जिसमें टोटल 52 ब्रॉलर्स होते हैं, यानी कि 52 स्किन्स होते हैं। और जो स्किन आज मैं यूज़ करने वाला हूँ उसका नाम है Carl, जो कि अपना boomerang का यूज़ करता है सामने वाले को डैमेज देने के लिए। और रही बात इसके सुपर की, तो जब इसका सुपर डुपर आएगा तब इसकी जो हरकतें होंगी वो आप खुद देख लेना। आइए अब हम गेम पे फोकस करते हैं। स्कोर इस समय ज़ीरो थ्री से है, मतलब हम पीछे चल रहे हैं। देखिए मेरा ये सुपर एकदम टरबाइन के जैसा चलता है, फुल गोल गोल ठुमक ठुमक के चलता है और डैमेज थड़क थड़क के देता है। इसको बिल्कुल भी बुरा नहीं लगता है, पर यह बड़ा ही खतरनाक ब्रॉलर मेरे को लगता है। देखो ये कैसे डैमेज दे रहा है। देखो मेरे सामने तीन ब्रॉलर्स है और मेरे साथी भी तीन ब्रॉलर्स हैं। अगर आप नए हो तो आपको थोड़ा कन्फ्यूजन होगा, पर आपको बता दूं कि इन सभी ब्रॉलर्स के पास इनकी खुद की एक स्ट्रेंथ, जैसे कि मेरे पास अभी पोको आया है, जहां मेरा एम है वहां पोको छुपा है। देखिए ये पोको एक हीलर है, पर इसका डैमेज बड़ा तगड़ा लगता है और ये मुझे नॉक करना चाहता था, पर इसको पता नहीं था कि मेरा सुपर एक्टिवेट हो गया और ये शायद से बच गया। मतलब क्या ही बोलूँ मैं, इतना अच्छा चांस था उसे गिराने का। चलिए गिरा दिया मैंने। अभी स्कोर देखिए सेवन फोर, मतलब जीतने का अच्छा चांस तो है। जीत का बेसिक सा फंडा है कि आपके पास दस जेम्स हो जाने चाहिए और आप उसको होल्ड कर सको। हाँ बिल्कुल हिस्टोरिकल टाइम के जैसा, गढ़ पे कब्जा कर लो और उस पर राज करो बिना किसी परवाह के और बिना किसी चिंता के। अभी देखो स्कोर सेवन सेवन, मतलब मेरे गिरने के बाद मेरे टीममेट्स ने बचा लिया, मतलब टीम अच्छी मिली है मुझे। देखो मेरा सुपर फिर से आया, मैंने फिर से एक एलिमिनेशन किया और फिर से मैं भी एलिमिनेट हो गया। अब वापस बैक टू स्टार्ट। Eight seven का स्कोर और टाइम बचा है वन मिनट फोर्टी सेकेंड्स, मतलब अब हमें कुछ तो करना होगा जिससे हम जीत सकें। देखते हैं अब हम क्या कर सकते हैं। अब एक ही चीज़ हो सकती है कि दूसरे को गिराओ, क्योंकि नौ जेम आते आते तो टाइम ख़त्म हो जाएगा इस बॉक्स में से, इसलिए हाँ अटैक करना ही अभी बेस्ट ऑप्शन रहेगा ना। देखिए अब हमारा काउंटडाउन हुआ है, हमें अब होल्ड करना है फिफ्टीन सेकेंड्स के लिए। शायद से हम होल्ड कर लेंगे, मेरे को तो वही लगता है कि हम होल्ड कर लेंगे। चलिए वन, अरे अब थोड़ी मुसीबत आ गई क्योंकि अब कुछ भी हो सकता है। टाइम सिर्फ एक मिनट का बचा है। उन्होंने डायमंड्स नहीं उठाया लगता, नहीं बाहर आया है उठाने को, पर फ़ायदा नहीं। इसकी हेल्थ लो होती है, पर इसका नेडर है, मतलब ये ना ये नेड फेंकता है, इसकी अटैक अच्छी होती है, लेकिन वो कम होता है, क्या बोलते हैं उसको, हेल्थ, इसलिए वो लॉन्ग रेंज में फ़ाइट लेता है। और फ़िलहाल मेरे को भागने की ज़रूरत है, तो मैं अपने पावर का सही इस्तेमाल करते हुए डिफेंस में आता हूँ। अटैक करने की मुझे कोई भी ज़रूरत नहीं है।
पर मेरा बात मेरे पे उल्टा पड़ता हुआ, सामने वाली टीम ने लीड ले ली है ट्वेल्व थर्टीन की। और ऐसा हो सकता है गाइस, ऐसा हो सकता है कि हम ये मैच हार जाएं, क्योंकि अब सिर्फ पाँच सेकेंड ही बचे उन्हें। मतलब हम ये मैच हार गए यार, जीता हुआ मैच हार गए, पर कोई नहीं, हम फिर से खेलेंगे। अपना Carl भाई है, देखिए यही Carl है। बहुत ही मज़ा आया मेरे को, तो इसलिए मैं फिर से खेलूँगा। अगर आपको भी यहाँ तक देख रहे हो और आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक कर देना यार वीडियो को, प्लीज़। अच्छा लगता है मेरे को आप लाइक करते हो तो, कहते हैं ना तसल्ली, दिल को तसल्ली मिल जाती है मेरे, तो प्लीज़ मेरे लिए एक लाइक कर देना और शेयर भी कर देना। और हम वापस गेम पे आते हैं। ये देखिए इस बार भी हम थ्री we three हैं, इस बार भी सेम टू सेम फंडा है। जाओ जेम्स उठाओ, मज़े करो, जेम्स का जो करना है वो करो, पर मज़े करो। ये देखिए इधर भी, यहाँ पे ये बुल है, ये क्लोज रेंज में बहुत अच्छा फाइट लेता है बुल, और इसका पावर है कि आपको उड़ के फ्लाइंग मैन एकदम, ये सुपरमैन के जैसे उड़ता है, आता है और पीटता है आपको। ये जो पहलवान जैसा दिख रहा है वो एल प्रीमो है, वो उसके पंचेस इतने खतरनाक होते हैं कि बच नहीं सकते हो आप, इसलिए उससे क्लोज रेंज में नहीं लड़ना चाहिए। ये देखो, इसलिए वो भाग के आता है क्लोज रेंज में, उसका एक पंच आपको पड़ गया ना तो बहुत बुरा लगता है। ये देखिए बुल मुझे एलिमिनेट करना चाहता है, शायद से कर भी देगा, हेल्थ लो है मेरी। अरे इससे कहते हैं सुपर का धमाका। मैंने अपने सुपर से बुल को डाउन कर दिया और उसका एक जेम मैंने ले लिया। अब स्कोर है सिक्स वन। ये देखिए क्या होता है, ये बुल फिर से अटैक करना चाह रहा है, इसको मैं डाउन करूँ क्या फिर से, पर कुछ फ़ायदा नहीं इस बार इसको डाउन करके, कुछ मिलेगा नहीं इससे। अभी ये लाइबिलिटी बन गया, पहले ये असेट था, मुझे एक जेम दे रहा था, पर डाउन कर देता हूँ ना, क्या फ़र्क पड़ता है। देखिए एक जेम आया, अब स्कोर है नाइन वन, यहाँ पे हम जीत सकते हैं। अरे वाह, अब हमें काउंटडाउन में आ गया, अब जीतने के चांसेस अपने बढ़ गए हैं। अब लगता है मुझे ना कि हम जीत ही जाएंगे। देखिए ये देखिए बुल फिर से आया, इसको मैं फिर से बाहर करूँगा। हुआ क्या, देखिए फिर से बाहर हो गया। भाई मैं हूँ यार, बहुत क्या बोलते हैं, मैं वो बंदा हूँ, बहुत प्रो बंदा हूँ मैं। ऐसे नहीं करते बुल भाई, ऐसे नहीं करना चाहिए। देखिए फिर से आया, इसको फिर से बाहर करूँगा मैं। ये देखिए अब मेरे पास है टोटल सिक्स डायमंड्स और हमारी टीम का स्कोर है फिफ्टीन ज़ीरो। बस तीन सेकेंड, दो सेकेंड, एक सेकेंड और ठम ठम हम ये मैच जीत गए। और आपने ये वीडियो पूरा देख लिया।